Hello everyone, good morning, welcome to Knowledge Mall. और आज की वीडियो में daily current affairs में हम लोग देखेंगे 14 NOVEMBER 2022 में जितने भी रिलेटेड current affairs हैं, इंपॉर्टेंट current affairs, उन सबका टेस्ट हम लोग लगाएंगे। और ये आपको जितने भी आने वाले एग्जाम है, competitive exam, उन सभी के लिए ये काफ़ी हेल्पफुल होगा। क्वेश्चन है पहला कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 निम्न में से किस देश ने जीता? आंसर है इसका ऑप्शन बी, ब्रिटेन ने। ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में खेले गए फाइनल मैच में पाकिस्तान के 137 रन के जवाब में इंग्लैंड ने 5 विकेट खोकर 19 ओवर में 138 रन बनाकर दूसरी बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता। कौन भारतीय अमेरिकी महिला हाल ही में अमेरिकी राज्य मैरीलैंड की उपराज्यपाल बनी है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, अरुणा मिलर। भारतीय अमेरिकी महिला अरुणा मिलर मैरीलैंड में लेफ्टिनेंट गवर्नर का पद संभालने वाली पहली अप्रवासी बन गई है। जम्मू एवं कश्मीर के उपराज्यपाल वर्तमान में कौन है? आंसर है ऑप्शन ए, मनोज सिन्हा। विश्व मधुमेह दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन सी, 14 NOVEMBER को। अंग्रेजी के कॉलिंस शब्दकोश ने निम्न में से किस शब्द को वर्ष 2022 का शब्द चुना है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, परमा क्राइसिस। अंग्रेजी के कॉलिंस शब्दकोश का 2022 के लिए वर्ष का शब्द परमा क्राइसिस है। यह शब्द काफी संक्षेप में बताता है कि इतने सारे लोगों के लिए 2022 वास्तव में कितना भयावह रहा है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नए चेयरमैन किसे बनाया गया है? आंसर है option A, Greg Barclay. ICC ने ग्रेग बार्कले को फिर से आईसीसी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। उनका कार्यकाल 2 साल का होगा। निम्नलिखित में से किस देश ने छठी बार महिला रग्बी 2022 का खिताब जीता है?
आंसर है ऑप्शन डी, न्यूजीलैंड ने। न्यूजीलैंड ने छठी बार महिला रग्बी जीतकर विश्व चैंपियन बन गया है। न्यूजीलैंड की महिला टीम ने ईडन पार्क पर फाइनल में इंग्लैंड को चौंतीस इकतीस से हराकर विश्व विजेता बना है। भारतीय मूल के ऋषि सुनक ने ब्रिटेन के कौन से यानी कि कैमे प्रधानमंत्री के रूप में 25 अक्टूबर 2022 को शपथ ली है? आंसर है ऑप्शन सी, संतावनवें। थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे 14 से 17 नवंबर 2022 तक किस देश के दौरे के लिए रवाना हुए हैं? आंसर है ऑप्शन ए, फ्रांस के। थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे 14 से 17 नवंबर 2022 तक फ्रांस के दौरे के लिए रवाना हुए हैं। चार दिवसीय यात्रा के दौरान वह दोनों राष्ट्रों के बीच रक्षा सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से फ्रांस में अपने समकक्ष और फ्रांस के वरिष्ठ सैन्य नेतृत्व से मुलाकात करेंगे। हाल ही में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो कि 11 नवंबर को था, पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कौन सी पुस्तक का विमोचन किया? आंसर है option C, the basic of animal behaviour. हर साल 11 नवंबर को भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद की जयंती के उपलक्ष्य में 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण किया? आंसर है ऑप्शन ए, न्यायमूर्ति धनंजय वाई चंद्रचूड़। नौ नौ नवंबर 2022 को न्यायमूर्ति धनंजय वाई चंद्रचूड़ ने भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण किया। उन्हें उनकी पद की शपथ राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा दिलाई गई। हाल ही में किस देश ने ओलंपिक विजेता नीरज चोपड़ा को फ्रेंडशिप एम्बेसडर बनाया है? आंसर है ऑप्शन सी, स्विट्जरलैंड ने। स्विट्जरलैंड पर्यटन ने ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा को अपना मैत्री राजदूत नियुक्त किया। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन किन आ, किन दो शहरों के बीच चलाई गई है? आंसर है ऑप्शन बी, मैसूर से चेन्नई। स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी किस राज्य में स्थित है?
आंसर है ऑप्शन डी कर्नाटक में। बेंगलुरु कर्नाटक में श्रीनाथ प्रभु कैंपेगौड़ा की 108 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा को स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी नाम दिया गया है। 14 नवंबर 2022 को निम्न में से किस राज्य में अमूर फाल्कन फेस्टिवल का आयोजन होने जा रहा है? आंसर है ऑप्शन सी मणिपुर में। अमूर फाल्कन फेस्टिवल का सातवां संस्करण 14 नवंबर 2022 को मणिपुर के तामेंगलोंग जिले में आयोजित किया जा रहा है। दुनिया में सबसे लंबे समय तक उड़ने वाले प्रवासी पक्षी अमूर फाल्कन यानी कि बाज के संरक्षण के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से इसका आयोजन 2015 से किया जा रहा है। तो ये थे daily current affairs में 15 क्वेश्चन का daily current affairs का एमसीक्यू टेस्ट। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।